भारत सरकार की एक योजना को शाकार करने का अवसर भी मिला है कि 26 अलिपूर जहां पर बाबा साप का परिनिर्वान का स्थल है वहाँ एक भव्य प्रेरनास्थली बनेगी किसी के भी मन में सवाल आ सकता है कि जिस महापुरुस ने 1956 में हमारे बीच से बिदाए ली आज साठ साल के बाद वहाँ पर कोई समारक की शुरूआत हो रही है वाजपाई जी जब सरकार में थे प्रदान मत्री थे उन्होंने इसको एकवायर किया लेकिन बाद में उनके सरकार रही नहीं बाकी जो आए उनके दिल में अम्बेड कर नहीं रहे हमारा संकल्प है कि 2018 तक इस काम को पूरुन कर दिया जाए कभी हम लोग बाबा साब को बहुत अन्याय कर देते हैं उनको दलीतों का मसीहां बना करके तो घोर अधन्याय करते हैं बाबा साब को ऐसे सिमित न करें बे अन्म अमानविय हर घटना के खिलाप आवाज उठाने वाले महापुरुस थे हर पीडिद सोशित कुछले दबे उनकी वो एक प्रफखर आवाज थे उनको बारत की सिमावों में बांदना ठीक नहीं है उनको विश्व मानव के रूप में हमने देखना चाहिए दुनिया जिस रूप से मार्टिन लुथर कींग को देखती हैं हम बाबा साब आमबेर करको उससे जराबी कम नहीं देख सकते हैं मानवता में जिस जिस का विश्वास है उन सब के लिए यह बहुत आवशक है कि बाबा साब मानवी यह मुल्यों के रखवाले थे और हमें समिधान में जो कुछ मिला है वो जाती विशेश के कारण नहीं मिला है अन्याय की परंपराओं को नस्ट करने का एक उत्तम प्रयास के रूप में हुआ है